साथ शैलेंद्र चौहान। दिल्ली एनसीआर समेत इस वक्त उत्तर भारत में भीषण गर्मी है और ऊपर से बिजली की कटौती लोगों का जीना मुहाल कर रही। इसी पर हम बात करेंगे। उससे पहले एक बड़ी खबर आ रही है, बड़ी खबर लखनऊ से आ रही है। आपको बता दें, राजधानी लखनऊ से इस वक्त की बड़ी खबर, उनहत्तर हजार सहायक अभ्यर्थियों ने बीजेपी कार्यालय को घेरा है। उनहत्तर हजार सहायक शिक्षक भर्ती का जो मामला है उसको लेकर अड़सठ सौ पदों पर नियुक्ति की मांग को लेकर विरोध प्रदर्शन किया गया है। बीजेपी कार्यालय पर भारी पुलिस बल मौजूद, प्रदर्शनकारियों के साथ पुलिस की हाथापाई भी हुई है। अभ्यर्थियों ने महिला पुलिसकर्मी पर बूट से पीटने का आरोप लगाया है। आपको बता दें, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले को लेकर ये प्रदर्शन किया गया है, जिसमें अड़सठ सौ जो पद थे ओबीसी कोटे के, जिनको ज्वाइनिंग कराने की बात सरकार की तरफ से की गई थी इलेक्शन के पहले, और जिस पर ज्वाइनिंग नहीं मिली है अभ्यर्थियों को जो पात्र हैं, जिसको लेकर प्रदर्शन किया गया, बीजेपी कार्यालय का घेराव किया गया। तस्वीरें आप देख सकते हैं, जो अभ्यर्थी हैं बीजेपी कार्यालय का घेराव करते नजर आ रहे हैं। सैकड़ों की संख्या में जो अभ्यर्थी हैं वो पहुंचे हुए थे, जहां पर पुलिस ने उनको वहां पर रोका। भारी पुलिस बल वहां मौजूद रहा। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, जहां महिला अभ्यर्थियों का कहना है कि पुलिस ने बूट से पीटा है, मतलब पुलिस से ने बर्बरता की है, बूट से पीटने के आरोप हैं पुलिस के ऊपर, ऐसा कहना है महिला अभ्यर्थियों का। तो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के मामले से जुड़ी इस वक्त की खबर आपको बता रहे हैं। एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप देख सकते हैं, जहां अड़सठ सौ पदों पर नियुक्ति की बात सरकार की तरफ से की गई थी। ओबीसी कोटे की ये नियुक्तियां थी, जिसको लेकर ज्वाइनिंग लेटर नहीं मिला था, उसको लेकर नाराज अभ्यर्थी बीजेपी कार्यालय का घेराव करने पहुंचे थे। सैकड़ों की संख्या में ये अभ्यर्थी बीजेपी कार्यालय का घेराव करने पहुंचे थे, जहां पर भारी पुलिस बल मौजूद रहा और पुलिस ने उनके साथ बर्बरता की है, ऐसी खबर आ रही है। एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस वक्त आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसी खबर पर हमारे संवाददाता लखनऊ से मोहम्मद सफ़ी जुड़ गए हैं। सफ़ी, क्या है मामला और जो बर्बरता की खबर आ रही, कितनी सच्चाई इसमें? पुलिस द्वारा बूट से पीटने का आरोप लगाया जा रहा है, महिला अभ्यर्थियां लगा रही हैं।
बिल्कुल, देखिए सबसे पहले आपको बता दें कि आज बीजेपी कार्यालय पर जो उनहत्तर हजार शिक्षक अभ्यर्थी थे वो उन्होंने आज घेराव किया है, क्योंकि अड़सठ सौ जो पदे पद थे उनकी नियुक्ति होनी थी, जिसको लेकर लगातार वो चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन किसी तरह की कोई सुनवाई नहीं हो रही है। जिसके बाद आज सैकड़ों की संख्या में बीजेपी प्रदेश कार्यालय पहुंचे और यहाँ पर धरना प्रदर्शन शुरू किया। उसके बाद भारी पुलिस फोर्स अंदर दाखिल हुई है, जिसके बाद खींचातानी शुरू हुई, क्योंकि जो अभ्यर्थी थे वो लगातार नारेबाजी कर रहे थे, लगातार अपनी मांगों को रख रहे थे कि जब एक बार फैसला हो चुका है, जब एक बार बोल चुके हैं कि जो अड़सठ सौ पद हैं उनकी नियुक्ति की जाए, उनके लिए नियुक्ति के लिए कहा गया है तो क्यों नहीं की जा रही है, अपनी बातों को रखने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन अगर बात करें महिला पुलिसकर्मियों ने आज ज़्यादा अभद्रता की है महिलाओं से, क्योंकि महिलाएं ज़्यादा थीं, आज महिलाओं की संख्या थी वो ज़्यादा थी धरना प्रदर्शन में, क्योंकि ये लोग धरने पर बैठ गए, फिर बैठ गए, फिर उसके बाद प्रदर्शन शुरू किया, नारेबाजी शुरू की, लगातार खींचातानी शुरू हुई पुलिस और अभ्यर्थियों के बीच में, क्योंकि जाने को बाहर तैयार नहीं थे। लेकिन उसके बाद भारी पुलिस फोर्स आई, जिसके बाद सभी को गिरफ्तार कर लिया गया है और इको गार्डन भेज दिया गया है। लेकिन कुछ महिलाओं का जो यहाँ पर महिला थी उनका कहना था कि जो महिला पुलिसकर्मी है उन्होंने बूट से पीटा है, काफी खींचातानी की है, जिसमें कुछ लोगों के कपड़े भी फटे हैं, चोट भी आई है। फिलहाल हकीकत जो सामने नजर आ रही है वो कहीं ना कहीं ये जरूर देखने वाली है कि जिस तरीके से खींचा जा रहा है, जिस तरीके से खींचातानी की जा रही है, और कहीं ना कहीं जो वादा किया गया था इलेक्शन से पहले, क्योंकि इलेक्शन से पहले भी नौ महीने पहले लगातार जो अभ्यर्थी थे वो प्रदर्शन कर रहे थे, और फिर इलेक्शन के बाद एक बार फिर जो अभ्यर्थी हैं उनहत्तर हजार वो फिर रोड पर आ गए हैं। अड़सठ सौ पदों की बात कही गई थी कि उनकी भर्ती की जाएगी, उनके नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे, लेकिन अभी तक कुछ भी ऐसा नहीं सामने नजर आ रहा है। जी शैलेंद्र।
सफी, तमाम सारे सैकड़ों की संख्या में अभ्यर्थी बीजेपी कार्यालय का घेराव करने पहुंचे थे। इस वक्त स्थिति क्या है, उनको वहां से हटा दिया गया है और क्या कुछ कहना अभ्यर्थियों का इस पूरे मामले को लेकर जो उनके साथ बर्बरता की गई है, क्या वो इसकी शिकायत भी करेंगे?
बिल्कुल शैलेंद्र, देखिए यहाँ पर जो बीजेपी कार्यालय है, जब अड़सठ जो उनहत्तर हजार शिक्षक जो अभ्यर्थी थे वो अपनी मांगों को लेकर जब यहाँ पर आए तो उन्होंने शांति से यहाँ पर बैठ गए धरने पर और अपनी बातों को रखने की कोशिश की, नेताओं से मिलने की कोशिश की, लेकिन फिलहाल यहाँ पर कोई प्रदेश कार्यालय पर कोई नेता नहीं मौजूद था। लेकिन उन्होंने अपनी बात रखने की जब बात कही तो उसके बाद भारी पुलिस फोर्स आ गई, उसके बाद खींचातानी शुरू हो गई, सभी को गिरफ्तार किया गया है और उसके बाद उनको इको गार्डन भेज दिया गया। फिलहाल बीजेपी कार्यालय पर इस समय कोई नहीं उपस्थित है क्योंकि सभी को इको गार्डन के भेज दिया गया है। लेकिन आज महिलाओं की संख्या ज्यादा थी, सैकड़ों की संख्या में जो महिलाएं थी अभ्यर्थी वो यहां पर ज्यादा आई थी, वो अपनी मांगों को रख रही थी, क्योंकि अड़सठ सौ की जो बात सामने आई है, कहीं ना कहीं अड़सठ सौ जो अभ्यर्थी थे उनके लिए नियुक्ति पत्र देना था, लेकिन अभी तक ऐसी कोई बात सामने नहीं आई, ना ही नियुक्ति पत्र दिया गया। जिसके बाद लगातार वो चक्कर भी लगा रही थी और कई बार अधिकारियों से मुलाकात करने की कोशिश की। इससे पहले शिक्षा मंत्री के घर का भी घेराव किया था एक बार, लेकिन वहां भी बात नहीं बन पाई। फिर एक बार इन्होंने प्रदेश कार्यालय को घेरा और अपनी बात रखने की कोशिश की, लेकिन किसी से बात नहीं बन पाई, ना ही किसी से बात हो पाई। फिलहाल पुलिस के जो आला अधिकारी थे वो यहाँ पर आए गए, भारी पुलिस फोर्स यहाँ पर आ गई। आज महिला जो पुलिसकर्मी थी उन्होंने काफी अभद्रता की है, जो महिलाएं थी यहाँ पर, क्योंकि महिलाओं की संख्या ज्यादा थी, बूट से पीटा गया है उन्हें।
बिल्कुल, हम तस्वीरों में देख पा रहे हैं सफी किस तरह से जो महिला पुलिसकर्मी हैं भद्रता करते नजर आ रही हैं। बर्बरता का प्रयोग किया गया है उनको हटाने को लेकर। सफी, सरकार की जिम्मेदारी बनती है अगर उन्होंने कोई वायदा किया है उसको निभाए। इस पूरे मामले को लेकर सरकार का क्या कुछ कहना है? जो अधिकारी हैं संबंधित शिक्षा विभाग के, उनको नियुक्ति आखिर कब मिलेगी? जो आपने वायदा किया तो वो तो आपको निभाना होगा ना।
बिल्कुल देख बिल्कुल देखिए, नियुक्ति की बात बात जो है वो पहले ही की गई थी, इलेक्शन से पहले ही कहा गया था कि इलेक्शन होने के बाद जो नियुक्ति है अड़सठ सौ पदों की वो की जाएगी, लेकिन अभी तक ऐसी कोई बात सामने नहीं आई, ना ही कोई जो फैसला हुआ है उसका कोई लिखा पढ़ी में सामने आया है। फिलहाल अगर बात करें हम तो अधिकारियों का यही कहना है कि अभी इस पर चर्चा चल रही है, अभी इस पर बात की जा रही है, अभी जो आला अधिकारी हैं, जो मंत्री है, उस पर फैसला लेंगे, उसके बाद जो नियुक्ति पत्र है वो दिया जाएगा, क्योंकि इसमें जो छटनी होनी है, क्योंकि अगर बात करें हम जो लगभग उनहत्तर हजार शिक्षक अभ्यर्थी हैं इसमें इसमें ओबीसी, एससी और बैकवर्ड जितने भी लोग हैं कई पार्ट में इसमें बटे हुए हैं, तो उसमें जो अड़सठ सौ जो पद हैं उनको देखते हुए उनको छटनी की जाएगी, उसमें से देखा जाएगा कौन किस लायक है, उसके बाद इनको नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। लेकिन काफी दिन बीत जाने के बाद फिर एक बार फिर जो शिक्षा अभ्यर्थी हैं वो रोड पर आ गए हैं। उनका साफ तौर से कहना है कि कई बार वादे किए गए हैं, सालों पहले भी वादे किए गए थे, एक बार फिर वादे किए जा रहे हैं, लेकिन नियुक्ति पत्र नहीं दिया जा रहा है। जी शैलेंद्र।
सफी, क्या लगता है कितना और वक्त लग सकता है और अभ्यर्थियों का क्या कुछ कहना है? हालांकि इनको इको गार्डन भेज दिया गया है, अगर इनकी सुनवाई नहीं होती अगला एक्शन इनका क्या होगा? ऐसा क्या कुछ कहना है अभ्यर्थियों का?
बिल्कुल देखिए, अभ्यर्थियों का साफ कहना है कि अगर हमारी मांगे नहीं पूरी होती हैं तो हम लगातार प्रदर्शन करते रहेंगे, हम लगातार अपनी बातों को रखते रहेंगे जब तक हमारी मांगे नहीं पूरी हो जाती हैं। इससे पहले भी ये लगातार अपना धरना प्रदर्शन करते रहे, लगातार अपनी बातों को रखते रहे, लेकिन फिलहाल सुनवाई नहीं हुई। लेकिन अड़सठ सौ पदों की बात अगर बात बात करें तो वो साफ हो चुका था कि इनको नियुक्ति पत्र दिया जाएगा और नई भर्ती भी निकाली जाएगी, जैसा कि मुख्यमंत्री ने कहा भी है कि नई भर्तियां निकाली जाएंगी और इसके लिए काम भी शुरू हो चुका है कि नई भर्तियां जिस तरह निकालनी है। लेकिन अगर पुरानी भर्तियों की बात करें तो ये बात साफ हो चुकी है, जो अड़सठ सौ पद है वो दिए जाएंगे, लेकिन कब दिए जाएंगे अभी इसकी कोई तारीख नहीं तय हो पाई है, ना ही किसी आला अधिकारी के कोई बयान सामने आया है कि इस तारीख को इस दिन इनको नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। लेकिन इसी को लेकर जो अभ्यर्थी हैं लगातार नाराज हो रहे हैं, क्योंकि काफी सालों से इंतजार कर रहे हैं, फिर एक बार इंतजार करना पड़ रहा है, इलेक्शन बीत चुका है, इलेक्शन के बाद भी कोई सुनवाई नहीं हो रही है, जिसको लेकर आज फिर एक बार प्रदेश कार्यालय का घेराव किया है अभ्यर्थियों ने। जी शैलेंद्र।
सभी, जैसा हम देख पा रहे हैं तमाम पुलिसकर्मी बर्बरता करते नजर आ रहे हैं। इन पुलिस विभाग का, पुलिस अधिकारियों का क्या कुछ कहना है इस बर्बरता को लेकर? जैसा हम देख पा रहे हैं तस्वीरों में उनको हटाने को लेकर बहुत अभद्रता की गई है।
बिल्कुल देखिए, पुलिसकर्मियों का साफ तौर से कहना है, जब आला अधिकारी से पूछा गया तो उन्होंने साफ कहा, देखिए यहाँ बीजेपी कार्यालय पर घेराव करना बिना किसी चेतावनी के, बिना किसी नोटिस के, बिना किसी लिखा पढ़ी में यहाँ आकर बैठ के जाना ये गलत है, जिसके बाद इनको यहाँ से हटाया गया है और नहीं मान रहे थे, जिसके बाद जबरदस्ती करनी पड़ी, क्योंकि लगातार अगर आप देख सकते हैं तो जो अभ्यर्थी हैं, जो महिलाएं हैं, वो लगातार लेटी जा रही थी, उठने का नहीं उठ पा रही थी, बीजेपी कार्यालय से उठ नहीं रही थी, जिसके बाद जबरदस्ती करनी पड़ी। लेकिन कहीं ना कहीं खींचातानी भी हुई है, जो पुलिसकर्मी है उनके साथ और जो अभ्यर्थी उनके साथ खींचातानी भी देखी जा सकती है और कई लोगों के कपड़े भी फटे हैं, चोट भी आई है, बूट से मारने की बात भी सामने आ रही है, क्योंकि जो अभ्यर्थी हैं, जो महिला हैं, उनका साफ तौर से कहना है कि आज जो महिला पुलिसकर्मी थी उन्होंने काफी अभद्रता की है महिलाओं के साथ, बूट से पीटा है और काफी खींचातानी।
हम्म बिल्कुल, हम देख भी पा रहे हैं तस्वीरों में। जी बिल्कुल, अब देखने वाली बात होगी जो दोषी पुलिसकर्मी उन पर कार्रवाई होती है नहीं होती है, और जो पात्र हैं अड़सठ सौ पदों के उनको कितना और समय मिले लगेगा उनको नियुक्तियां देने में। फिलहाल के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सफ़ी तमाम जानकारी के लिए। तो लखनऊ से आपको खबर बता रहे थे उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले को लेकर, जहां पर अड़सठ सौ पदों को लेकर सरकार ने वायदा किया था कि बहुत जल्द जो ओबीसी कोटे की भर्तियां हैं उनको उनके नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ, जिसको लेकर प्रदर्शन किया जा रहा था। और वापस अपने कार्यक्रम में आएंगे, जहां इस वक्त दिल्ली।